नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे यूएसए के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की impeachment, जो महाभियोग है उसकी सारी प्रक्रिया क्या है और इसे इंडिया से भी कंपेयर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ये जो है यूएसए की संसद है जिसे हम कांग्रेस बोलते हैं, और ये इनका लोअर हाउस है जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है, और ये इसका अपर हाउस है the senates. The house of representative ऐसा है जैसे हमारा लोकसभा है, और जो सीनेट है वो ऐसा है जैसे हमारा राज्यसभा है। ठीक है, जो टोटल मेंबर हैं कांग्रेस के, मतलब इनके संसद के, वो 535 हैं, जिनमें से 100 मेंबर जो हैं वो सीनेट के हैं और जो बाकी के 435 मेंबर हैं वो रिप्रेजेंटेटिव के हैं। ठीक है, चलिए इनमें यहाँ भी जो हैं दो मेन पार्टीज़ हैं, एक डेमोक्रेटिक पार्टी और एक रिपब्लिकन पार्टी जो डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी है। ठीक है, ये ऐसे ही है जैसे हमारे यहाँ बीजेपी और कांग्रेस है। जो डोनाल्ड ट्रंप आते हैं वो रिपब्लिकन पार्टी से आते हैं। ठीक है, और जो आपके ओबामा थे वो आपके जो है इस डेमोक्रेटिक पार्टी से आते थे। जो मेजोरिटी है डेमोक्रेटिक पार्टी की वो रिप्रेजेंटेटिव में ज़्यादा है, और जो रिपब्लिकन पार्टी है इसकी सीनेट में ज़्यादा मेजोरिटी है। चलिए अब देखते हैं impeachment का प्रोसीजर डोनाल्ड ट्रंप पे क्यों चलाया जा रहा है। उन पे डोनाल्ड ट्रंप पे आरोप है कि जो उन्होंने उनकी प्रेसिडेंट की पावर है उनका उन्होंने गलत यूज़ किया है। जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, उन्होंने उनको प्रेशराइज्ड किया कि वो अपने अपोनेंट जो बिडेन और उसके उनके जो सन हैं हंटर पे जो है कोई इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करें, क्योंकि जो जो बिडेन है उनका जो है कुछ बिजनेस यूक्रेन में भी है और ये जो है फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं यूएसए के, और ये डोनाल्ड ट्रंप को ठीक ठाक टक्कर दे सकते हैं प्रेसिडेंट इलेक्शन 2020 में। जो impeachment का प्रोसीजर है वो लोअर हाउस में चलाया गया nancy pelosi द्वारा 24 सितंबर 2019 को, और ये जो प्रोसीजर है वो कंप्लीट हुआ। वो impeachment का प्रोसीजर लोअर हाउस में पास हो गया है, अब वो सीनेट में जा रहा है।
चलिए, ये जो डोनाल्ड ट्रंप हैं ये पहले व्यक्ति नहीं है जिन पे जो है impeachment का प्रोसीजर चलाया जा रहा है यूएसए में। इनके पहले दो और प्रेसिडेंट हैं, यानी जो डोनाल्ड ट्रंप है ये थर्ड प्रेसिडेंट हो गए जिनके ऊपर जो है impeachment का प्रोसीजर चलाया जा रहा है। इनके पहले जो है बिल, बिल क्लिंटन और जो है एंड्रयू जॉनसन, इन पे जो है impeachment का प्रोसीजर चलाया गया था, पर दोनों को ही जो है इम्पीच्ड नहीं किया गया था, मतलब जो है पद से निष्कासित नहीं किया गया था। ठीक है, सबसे पहले हम समझते हैं जो impeachment का प्रोसीजर है इंडिया में कैसे होता है और इसे यूएसए से भी कंपेयर करेंगे। सबसे पहले जो impeachment का प्रोसीजर है इंडिया में वो बोथ हाउसेस द्वारा लोकसभा और राज्यसभा दोनों में से किसी एक में से चलाया जा सकता है। लोकसभा में भी चलाया जा सकता है और राज्यसभा में भी चलाया जा सकता है। सपोज़ कीजिए जो impeachment का प्रोसीजर है वो लोकसभा द्वारा चलाया गया, तो सबसे पहले जो मेजोरिटी है वन बाई फोर चाहिए होती है, मतलब जो पच्चीस परसेंट मेंबर है impeachment के सपोर्ट में होने चाहिए। और जो है प्रेसिडेंट को सूचित किया जाता है। प्रेसिडेंट के पास चौदह दिन होते हैं कि वो जो है सफाई या कुछ माफ़ी मांग सके अपनी गलतियों के लिए। अगर वो जो हाउस है फिर भी खुश नहीं होता है तो जो है ये टू बाई थर्ड से जो मेजोरिटी है वो impeachment का प्रोसीजर पास करता है और जो impeachment का प्रोसीजर प्रोसेस है अब राज्यसभा में जाती है। जो राज्यसभा है मतलब दूसरे हाउस में जाती है और दूसरा हाउस एक जो है कमेटी बैठाता है और वो देखता है कि जो जो आरोप हैं राष्ट्रपति पे लगाए हुए हैं वो सही हैं या गलत हैं, और अगर सही पाए जाते हैं और यहाँ पे जो मेजोरिटी है फिर से टू बाई थर्ड चाहिए होती है, जो दूसरे हाउस में भी अगर टू बाई थर्ड वहाँ पे मेजोरिटी फुलफिल हो जाती है तो राष्ट्रपति को अपने पद से निष्कासित किया जाता है। पर जो यूएसए में है वो थोड़ा सा अलग है। चलिए अब देखते हैं यूएसए के प्रेसिडेंट की impeachment का प्रोसेस क्या होता है और इसे इंडिया से भी कंपेयर करके देखते हैं। जो impeachment का प्रोसेस है यहाँ पे लोअर हाउस मतलब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में चलाया जाता है। जो इंडिया में है बोथ हाउसेस द्वारा चलाया जा सकता है, लोअर लोअर हाउस भी अपर हाउस भी, मतलब जो राज्यसभा है और लोकसभा दोनों द्वारा चलाया जा सकता है। पर यहाँ पे जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है लोअर हाउस द्वारा ही impeachment का प्रोसीजर स्टार्ट किया जाता है।
इसके बाद एक कमेटी है जो देखती है जो मेंबर हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के, वो impeachment के फेवर में है या नहीं, और सिंपल मेजोरिटी द्वारा ये पास किया जाता है, जो कि है 51 परसेंट। अगर ये बिल पास हो जाता है तो ये फर्दर जो है सीनेट में जाता है। सीनेट में यहाँ पे एक जुडिशरी कमेटी होती है जो कि चेक करती है कि जो प्रेसिडेंट पे लगाए हुए आरोप हैं वो सही हैं या नहीं। जो सीनेट में कमेटी होती है इसके जो हेड होते हैं वो यूएस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं और जो है इसमें जो मेजोरिटी चाहिए होती है वो टू बाई थर्ड चाहिए होती है। अगर ये मेजोरिटी फुलफिल हो जाती है जो impeachment का प्रोसीजर ख़त्म होता है और जो प्रेसिडेंट है उन्हें उनके पद से निष्कासित किया जाता है। पर जो डोनाल्ड ट्रंप का केस है इसमें जो है वो रिप्रेजेंटेटिव हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में इनकी जो मेजोरिटी नहीं है तो ये जो impeachment का प्रोसेस प्रोसेस है यहाँ तक कंप्लीट हो गया। पर जो सीनेट में है, सीनेट में जो है डोनाल्ड ट्रंप की मेजोरिटी है, तो ये शायद ही ये टू बाई थर्ड से जो impeachment का प्रोसेस है पास हो सके, तो ये शायद ही इम्पीच्ड होंगे, मतलब जो इन्हें पद से निकाला शायद ही जाएगा। तो इसी के साथ जो impeachment प्रोसेस है यूएसए के प्रेसिडेंट का ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।